हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे क्रंची waffles. मैंने इसको waffle maker में बनाया है। आप इसके जगह पे इसको ग्रिल पैन में या फिर सैंडविच मेकर में भी बना सकते हैं। ये बहुत ही क्रंची और टेस्टी बन के तैयार होता है। ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए बनाते हैं एगलेस सुपर crispy waffles. तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन में और मैंने ये waffle maker मंगाया था अमेज़ोन से। इसमें आप एक साथ दो waffles बनाकर तैयार कर सकते हैं।
तो आज हम बनाएंगे waffles, ज़रूर ट्राई करिए। I am sure ये वीडियो और ब्लॉग आपको बहुत पसंद आएगा। चलिए शुरू करते हैं।
यहाँ पे मैंने एक कप नीम गरम दूध लिया है। इसमें हम एक टेबलस्पून vinegar ऐड करेंगे। अगर आपके पास vinegar नहीं है तो आप नींबू का रस ऐड कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लें और इसको हम थोड़े देर के लिए साइड में रख देंगे। एक बोल ले लिया है मैंने, इसमें हम ऐड करेंगे तीन चौथाई कप maida। आप चाहें तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। इसको क्रंची करने के लिए एक टेबलस्पून मैंने ऐड किया था cornflour. इससे ये बहुत अच्छे से crispy हो जाता है। एक टीस्पून baking powder जो हम केक में इस्तेमाल करते हैं वो, और पाव चम्मच cooking soda यानी कि खाने वाला सोडा। अच्छी तरह से छान ले इसको। छानने से बैटर बहुत लाइट और एरी बन के तैयार होता है और उसमें कोई कचरा, गंदगी या फिर कोई लम्स है तो वो भी निकल जाते हैं। ये जो हमने BUTTERMILK बनाया था ये रेडी हो गया है। तो मैंने आधा ही क्वांटिटी अभी ऐड किया है। साथ में एक टीस्पून vanilla essence ऐड करेंगे। एक चौथाई कप मैंने चीनी ली है। आप चाहें तो पीस कर भी ऐड कर सकते हैं यानी कि पाउडर्ड शुगर। और दो टेबलस्पून बटर लिया है। बटर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से मिक्स कर लें। थोड़ा सा कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए मैंने पानी ऐड किया है। इसको बहुत अच्छे से आपने बीट कर लेना है ताकि बिल्कुल स्मूथ हो जाए बैटर। ये देखिए ऐसे मीडियम कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, ना ज़्यादा थिक और ना ज़्यादा थिन। सबसे पहले हमने waffle maker को क्लीन कर लेना है। तो एक कपड़े को थोड़ा सा मैंने गीला करके ना बहुत अच्छे से इसको पोंछ लिया था क्योंकि ये अभी नया नया ही आया था। और उसके बाद मैंने बटन ऑन करके उसको हीट करने के लिए छोड़ दिया है। पाँच मिनट के लिए प्री हीट कर लेना है और फिर हमने इसको ऑयल से ग्रीस कर लेना है। इसके ऊपर लाइट का इंडिकेटर होता है ग्रीन कलर का, जब वो बंद हो जाए ना तो समझिए कि ये अच्छी तरह से हीट हो गया है। उसके बाद इसको ऑयल से ग्रीस कर ले तो waffles में कलर बहुत अच्छा आता है। और फिर बैटर आपने इस तरह से दोनों साइड पोर कर लेना है। बैटर आपने लेवल अप कर लेना है। अगर आप ज़्यादा ऐड कर लेंगे तो baking powder, बेकिंग सोडे की वजह से ये बैटर बहुत फूलेगा और बाहर आने लगेगा, इसीलिए उसको एक लेवल तक ही आपने भरना है। बंद कर ले। सात से आठ मिनट मैंने कुक किया था। इसको कलर बहुत अच्छा आ गया, लेकिन अभी ये थोड़ा सा सॉफ्ट है तो इसको हम टर्न कर लेंगे एक बार और दूसरी तरफ से भी पाँच से सात मिनट कुक कर लेंगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा क्रंची पसंद नहीं है waffles, थोड़ा सा सॉफ्ट चाहिए तो आप उसको जल्दी भी निकाल सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये क्रंची हो गया है। इसको अब हम एक वायर रैक पे रख देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। जैसे ये ठंडा हो जाता है ना तो फिर ये बहुत अच्छे से crispy हो जाता है।
बस जब तक ये ठंडा हो रहा है तो हम यहाँ पर CHOCOLATE WAFFLES बना लेंगे। उसके लिए मैंने ये BUTTERMILK जो बच गया था वो ऐड किया है, आधा कप, एक टीस्पून VANILLA ESSENCE। आप CHOCOLATE ESSENCE ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल है। दो चम्मच melted butter और पाव कप मैंने ऐड किया है चीनी। आप चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी अच्छी तरह से मिक्स कर ले ताकि वो उसमें मेल्ट हो जाए। इसके बाद हम इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। तो ये जो सेकंड मेथड है ना, चीनी जिसमें हमने मेल्ट करी थी, ये ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसमें चीनी बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाती है। फिर हम ड्राई इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। ड्राई इंग्रेडिएंट में आधा कप maida, एक टेबलस्पून cornflour, दो टेबलस्पून coco powder और एक चम्मच baking powder, आधा चम्मच cooking soda ऐड किया था। अच्छे से इसको छान ले। ये देखिए, थोड़ा सा पानी ऐड करके ना मिक्स कर ले इसको। बैटर बिल्कुल स्मूथ हो जाना चाहिए। आप चाहें तो ग्राइंडिंग जार में ऐड करके बस एक बार चर्न कर सकते हैं ताकि बिल्कुल ही स्मूथ हो जाए। waffle maker गर्म हो गया था, ग्रीन इंडिकेटर वाला लाइट बंद हो गया, तो मैंने खोलकर इसको अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया है। फिर ये बैटर पोर करके इसको स्प्रेड कर ले, इवन आउट कर ले ऐसे, ताकि कवर हो जाए सरफेस पूरा। और फिर कवर करके ना इसको हम दस मिनट छोड़ देंगे। ये देखिए, अब हम इसको निकाल लेते हैं। आराम से निकाल लीजिए ताकि फटे नहीं, बिकॉज अभी थोड़ा सा वेट ही था ये। सात से आठ मिनट हो गया था और फिर ना मैंने इसको फ्लिप कर लिया। ये देखिए ऐसे। दूसरी तरफ से भी इसको सात से आठ मिनट कुक कर ले ताकि बिल्कुल क्रंची हो जाए ये। बस ये रेडी हो गया था। साइड से बहुत ही क्रिस्पी लग रहा था, तो मैंने इसको निकाल के वायर रैक के ऊपर इस तरह से कूल करने के लिए छोड़ दिया है ताकि ये बिल्कुल ही क्रिस्पी हो जाए। अब यहाँ पे हम इसको गार्निश कर लेंगे। ज़्यादातर तो इसके ऊपर आइसक्रीम डाल के खाया जाता है, लेकिन मेरे घर में तो सबको ही सर्दी थी, तो मैंने यहाँ पे सिर्फ चॉकलेट जो हर्शीज़ का आता है सिरप, बस वो ऐड किया था। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप चॉकलेट को मेल्ट करके या फिर न्यूटेला या फिर कोई दूसरा सिरप भी ऐड कर सकते हैं इसके ऊपर, या फिर आप चॉकलेट सॉस घर में बनाकर वो भी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए, देखने में इतना टेम्पटिंग लग रहा था ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। बच्चे बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं waffles. दूसरी तरफ हमारे ये CHOCOLATE WAFFLE, ये देखिए, ये भी बहुत अच्छे से क्रंची हो गया है, बहुत ही क्रिस्पी। तो इसको भी हम थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे। इसके ऊपर भी मैंने थोड़ा सा चॉकलेट सिरप डाला था। आप चाहे तो पीनट बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है। वाइट चॉकलेट मेल्ट करके आप ऐड कर सकते हैं और थोड़ा सा आइसक्रीम ऐड करिए, बढ़िया लगता है ये। इसको मैंने गार्निश कर दिया थोड़े से नट्स के साथ। नट्स बच्चों को ज़रूर देना चाहिए, नट्स से ये और हेल्दी ही बन जाता है। ये देखिए, ये काफ़ी देर तक क्रिस्पी रहता है। ज़रूर ट्राई करिएगा। आई एम श्योर ये वीडियो और व्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. Bye.